हाई आवरिवन, उमीद आप सभी लोग अच्छे होंगे, इस वीडियो में आप लोगो एक अचीर्मेंट के बारे में एक्स्प्लेइन करने वाला हूँ अगर आप लोगो इसी तरह से और भी वीडियो चाहिए तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना आपका एक सब्सक्राइब हमें बहुत हैल्प करता है, सो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा सो हम अचीर्मेंट में चले जाते हैं, यहाँ पर आप लोगों अचीर्मेंट दिखेगा जिसका नहीं में सेलिब्रेशन कलेक्शन अगर अपने PUBG की Anniversaries पे लॉग इन किया होगा अपने गेम में तो आप लोगों के Missions कमप्लीट होंगे इस अचीर्मेंट के कुछ लोगों ने लॉग इन नहीं किया था तो उनके कमप्लीट नहीं होंगे डिपेंड किरता है कितने सीजन में आपने लॉग इन किया था ठीक है इसके बाद में हम यहाँ पे चले जाते हैं अगर आपने लॉग इन किया होगा तो यह collectables सारे आपके पास में होंगे अगर नहीं किया था तब भी कोई चिंता करने की ज़रूद नहीं है आपको फ्री में अभी भी मिल सकते हैं पहला वही जो है फ्री में लेने का वो यह है आपके फ्रेंड के पास में यह collectables होने चाहिए तो आपका फ्रेंड आपको help कर सकता है collectables send करके दूसरा वही एक और है जो की वो भी फ्री है ठीक है इसमें आपको अपने फ्रेंड की नीड होगी बट दूसरा वही जो है उसमें आपको किसी की भी नीड नहीं होगी अपना आप खुद कर सकते हैं यहां से जो शॉप है यहां से आप ले सकते हैं 1200 टोकन्स में आप लोग को जो भी collectible की need है ना वो redeem कर सकते हैं जैसे मैं आप लोग को बता रहा था फरस वाले way में आप लोग अपने फ्रेंड की need होगी आपका फ्रेंड आपको send कर सकता है जो भी आपके पास में anniversary का वो नहीं है collectible तो आपका अपने friend से बोल सकते हैं वो आपको send कर दीगा हाँ आपका friend या आप खुद किसी को send कर रहे है न तो तीन बार ही कर सकते हैं ठीक है each anniversary का इस achievement में अगर आपने सारे anniversaries में login कर लिया होगा तो आप लोग को frame और अफ़तार मिल गया होगा और इसमें ये sixth वाला कैसे ले so मैंने आप लोग को बताया था पिछली वीडियो में कि आपको three days continuous login करने है अपनी game में अगर आपने कर लिया है तो इसे आप unlock कर पाएंगे अगर आपने नहीं किया है कोई बात नहीं है आप 13 माई से पहले तीन दिन लगता login कर लिजिएगा उसके बाद भी unlock कर पाएंगे unlock करने के बाद में भी आप लोग को इसके लिए 50 tokens देने पड़ेंगे ये tokens कहां से लिए सकते हैं हम लोग जो shop मैंने आपको दिखाई थी ना पहले महां से हम लोग को बिलकुल फ्री में मिल जाएगा ये वाली shop इन्हें redeem करने के लिए आप लोग को sky tokens चाहिए है sky tokens हम लोग को अभी जो मिल रहे हैं वो दो तरह से मिल रहे है पहले जो ये offline create है न यहां से हम लोग को मिल रहे है ठीक है आप लोग इसमे क्लिक करें और टू तैम्स ये वाले box को अब redeem कर सकते हैं इसमें limit लागा देगी है पहले limit नहीं थी लेकिन अब लागा देगी है डेली आप टू boxes redeem कर सकते हैं redeem करने के बंद में dismantle कर दीजेगा dismantle का time जो complete हो जाएगा आप लोग को यहां से tokens मिल जाएंगे ठीक है second way जो है हमें ये sky वाले tokens मिल सकते हैं वो है event में से पहला event ये वाले यहां पे आप लोग को missions करने के लिए दिए गए हैं login करना है, एक kill करना है theme mode में last में बलगे, 30 minutes spend करना है, वो भी theme mode में sorry and इसके बाद में हमें ये weekly voucher event मिल जाता है यहां से भी हम लोग को sky tokens मिल रहे हैं so ये दो वे ही हैं जिससे हमें sky tokens मिल सकते हैं so आप लोग daily daily collect कर लीजेगा, box message जो हैं वो जो box dismantle करके रखना है वहां से कितने भी मिल सकते हैं लेपेंड करता है, number उसका कोई limit नहीं है ठीक है so sky tokens की मदद से आप लोग यहां से 50 ये वाले tokens easily redeem कर पाएंगे और फिर उसके बाद में आप लोग को 6th anniversary का collectible भी मिल जाएगा and अगर आपके पास में कोई भी friend नहीं है या आपके friend के पास में collectible नहीं है तो आप लोग क्या कीजेगा, यहां से redeem कर लिजेगा 1200 sky tokens में आप लोग को each anniversary का collectible मिल रहा है इसके लवा आप लोग और भी बहुत कुछ redeem कर सकते हैं आप चाहें तो and जब आप लोग collectible ले लेंगे तो आप लोग के display में भी आ जाएंगे और यह वाला emote भी कर पाएंगे आप लोग जो कि आपके friend को भी show होता है अगर आप लोग को वीडियो में इतना है अगर आप लोग को वीडियो में देगी information और explanation पसंद आई हो तो please video को like कर देना अगर आप लोग इस चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को subscribe कर देना so thanks for watching have a great day, take care and bye bye